Hello friends, welcome back to my new another video. तो ये आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे मारुति सुजुकी की फ्रॉन्क्स है, जो कि डेल्टा प्लस वेरिएंट है। आप इसका पहले ऑल ऑल राउंड देख सकते हैं पूरा लुक, कुछ ऐसा इसका लुक आपको मिल जाता है। तो भाई अगर आप बलेनो लेने का प्लान कर रहे हैं तो आप बलेनो को छोड़ दीजिए, आप फ्रॉन्क्स पे जा सकते हैं, क्योंकि उससे कुछ अपडेटेड वर्जन है ये, जो अभी आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे। मैं आपको की दिखा देता हूँ। ये है Delta plus variant, Delta plus variant का की है ये, कुछ देख सकते हैं। अनलॉक का बटन, लॉक का बटन मिल जाता है, सुजुकी का लोगो, कीलेस वाला आपको नहीं मिलता है। और ये इसका कुछ गाड़ी, और इसका फ्रंट डिज़ाइन काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी सुंदर लग रही है देखने में। और इसमें आपको एलईडी डीआरएल भी मिल जाता है देखने को, देख सकते हैं ब्लिंक कर रहा है। और बीच में आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है और बीच में आपको क्रोम फिनिशिंग मिल जाता है, जिससे लुक को काफ़ी मतलब एनहांस करती है गाड़ी। और बीच में आपको बड़ी सी ग्रिल मिल जा रही है देखने को, और नंबर प्लेट का सेंटर, और इसके नीचे ग्रिल, और इसके नीचे कुछ सिल्वर फिनिशिंग में आपको मिल जाता है डिज़ाइन। एलईडी आपको हेडलाइट्स इसमें मिल जाता है, प्रोजेक्टर एलईडी नहीं है बट एलईडी है ओनली सिर्फ। और फ्रंट में आपको दो वाइपर्स मिल जाता है और दो वाशर भी मिल जाता है। और इसकी प्राइस स्टार्ट होती है सात लाख छियालीस हज़ार से, और टॉप मॉडल की कीमत है ग्यारह लाख तिरसठ हज़ार रुपया। और आपका सिटी वाइज कुछ प्राइस ऊपर नीचे भी आपका हो सकता है, तो आप अपने नियरेस्ट शोरूम जा कर के इसका ऑन रोड प्राइस पता कर सकते हैं। तो आइए अब मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखा देता हूँ। तो इसका देख सकते हैं कुछ एलईडी डीआरएल में नीचे मिल जाता है, एलईडी आपको हेडलाइट मिल जाता है, अंदर में ब्लैक फिनिशिंग का काम किया गया और सिल्वर, और बीच में क्रोम जो अभी मैं आपको बता दिया हूँ, ये आप देख सकते हैं दूर से। तो अब चलते हैं कुछ साइड प्रोफाइल। तो ये आप देख सकते हैं इसका कुछ साइड प्रोफाइल कैसा दिख रहा है। आपको इसमें एलॉय व्हील मिल जा रहा है देखने को, और फ्रंट अब में आपको डिस्क मिल जाता है, रेयर में आपको ड्रम मिल जाता है, और ब्लैक कलर की इसकी कुछ व्हील है जो कि आपको एलॉय व्हील मिल रहा है, और पीछे में भी ब्लैक का है। और बीच में आपको एक सुजुकी का लोगो मिल जा रहा है देखने को, और इसमें आपको 16 इंच का इसमें टायर साइज आपको मिल जाता है, एक सौ पंचानवे साठ आर सोलह। और यहाँ पे देख सकते हैं सुजुकी का लोगो, और यहाँ पे डिस्क, और यहाँ पे साइड में देख सकते हैं क्लैडिंग मिल गया है, और टर्न इंडिकेटर आपको ओ आर बी एम पे मिल गया है, और ओ आर बी एम भी इसका ऑटोमेटिक है, अंदर से आपको एडजस्ट करने का भी सिस्टम मिल जाता है। और एलईडी आपको टर्न इंडिकेटर यहाँ पे मिल गया देखने को ये।
और इसका ओ भी बॉडी कलर में है और डोर हैंडल वहाँ पे आप देख सकते हैं, डोर हैंडल भी आपको कुछ बॉडी कलर में ही मिल जा रहा है। और ऊपर में एक छत में रूफ रेल मिल जा रहा है और शार्क एंटीना मिल जाता है ऊपर में। और वहाँ पे आपको की स्लॉट मिल जा रहा है, देख सकते हैं। और ये एक कॉम्पैक्ट एसयूवी गाड़ी है, देख सकते हैं क्लैडिंग इसका कुछ इधर से लेकर के यहाँ तक का पूरा लंबा गया हुआ है। और इसमें ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। और इसमें पावर फिगर भी काफ़ी अच्छी है, मैं अभी गाड़ी को ड्राइव किया हूँ, पावर फिगर इसकी काफ़ी अच्छी लगी। मतलब आप एसेलरेशन करेंगे अचानक से तो ये खींचती भी है गाड़ी, चार सिलेंडर की गाड़ी है, ग्यारह सौ संतानवे सी सी वाली। और यहाँ पे आपको कुछ मैट फिनिशिंग का बी पिलर में काम किया गया है। और इधर में एक छोटा सा शीशा है और इस टाइप में पूरा यहाँ से यहाँ तक ब्लैक फिनिशिंग का काम किया गया है। तो आप बात कर लेते हैं इसकी कुछ डायमेंशन की। तो भाई इसकी गाड़ी की टोटल लंबाई है तीन हज़ार नौ सौ पंचानवे एम एम की और गाड़ी की इसकी चौड़ाई है एक हज़ार सात सौ पैंसठ एम एम की और गाड़ी की टोटल हाइट है एक हज़ार पाँच सौ पचास एम एम की। और इसमें आपको फाइव सीटिंग कैपेसिटी मिल जाता है देखने को और इसमें आपको व्हील बेस दो हज़ार पाँच सौ बीस एम एम की मिल जाती है देखने को। और इस गाड़ी की टोटल कर्व वेट है एक हज़ार पचपन के जी मतलब एक टन है इसका। और ये गाड़ी फाइव डोर के साथ आती है। बूट स्पेस देखा जाए तो इसमें काफ़ी अच्छी बूट स्पेस 308 लीटर की आपको देखने को मिल जाती है। आप लॉन्ग जर्नी में आराम से आप बड़ा बड़ा बैग वगैरह रख के आप सफ़र कर सकते हैं और गाड़ी दिखती भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, देख सकते हैं। सेफ्टी का बात किया जाए तो इसमें आपको एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, दो एयर बैग्स मिल जाता है देखने को। और इसमें door ajar warming, seat belt warming, seat belt मिल जाता भी है। इतना कुछ आपको एबीएस वगैरह मिल जाता है। और इससे टॉप में अगर आप जाएँगे तो आपको सिक्स एयर बैग का भी ऑप्शन मिलेगा देखने को। तो आइए अब मैं आपको बता देता हूँ इसकी इंजन स्पेसिफिकेशन। तो इसका माइलेज सबसे पहले आपका रख देते हैं इक्कीस पॉइंट सेवेंटी नाइन का क्लेम करती है सुजुकी, लेकिन ये गाड़ी आराम से आपको 20 की दे देगी बेझिझक। और ये गाड़ी अभी सीएनजी ऑप्शन में नहीं है, सीएनजी इसकी जस्ट लॉन्च करेगी कुछ मंथ में। और ये गाड़ी ग्यारह सौ संतानवे सीसी के साथ आती है, फोर सिलेंडर वाली गाड़ी है और अट्ठासी पॉइंट फिफ्टी बी जनरेट करती है सिक्स थाउजेंड आरपीएम पे पावर और टॉर्क जनरेट करती है एक सौ तेरह एन एम चवालीस सौ आर पी एम पे। फ्यूल टैंक कैपेसिटी है लगभग थर्टी सेवन लीटर का। ये गाड़ी एक एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी है। इसकी कंपटीटर जैसे में पंच, वेन्यू, ये इसकी कंपटीटर में आती है। अभी पंच को भी ये पीछे छोड़ दी है जब से ये लॉन्च की है। तो अब बात कर लेते हैं इसकी कुछ रेयर प्रोफाइल में। तो आपको यहाँ पे मिल जाता है एलईडी टेल लाइट जो कि कनेक्टिंग है, बट बीच में ये फॉल्स है, ये शो नहीं करता है। और यहाँ पे सुजुकी का लोगो मिल जाता है, नंबर प्लेट का सेंटर मिल जाएगा, चार सेंसर मिल जाएगा, दो रिफ्लेक्टर लाइट मिल जाएगा और नीचे में कुछ ये डिजाइन मिल जाता है सिल्वर फिनिशिंग में, फिर इसके ऊपर ब्लैक कलर में। और टायर इसका देख सकते हैं अच्छा ही है, चौड़ा।
और बूट स्पेस 308 लीटर का है और ऊपर में आपको डिफॉगर मिल जा रहा है और ये नेक्सा के प्रीमियम कार है तो ये नेक्सा का वहाँ पे देख सकते हैं बैजिंग मिला हुआ है। और इसका कुछ एलईडी टेल लाइट का डिज़ाइन देख सकते हैं, इस टाइप में है, काफ़ी सुंदर लगती है देखने में। और इसमें आपको डिफॉगर भी मिल जा रहा है, वाइपर्स नहीं मिलता है और ना ही तो इसमें कैमरा आपको मिल रहा है। इससे अपर वाला वेरिएंट में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा, लेकिन इसमें हाई माउंट स्टॉप लैंप्स है जो कि यहाँ पे एलईडी ही मिलता है। और एक स्पॉइलर मिल जा रहा है। और इसका देख सकते हैं कुछ लुक, तो मैं आपको एक बार इसको ओपन करके दिखा देता हूँ बूट स्पेस। देख सकते हैं इसका बूट स्पेस देख सकते हैं, काफ़ी सारा यहाँ पे सामान वगैरह रखा हुआ है। और यहाँ पे लाइट नहीं मिलता, इससे अपर वेरिएंट में मिल जाएगा। और एक हुक मिल जा रहा है। और इधर आप जैक वगैरह यहाँ से निकाल सकते हैं, यहाँ पे स्पेस दिया गया है और यहाँ पे कुछ चिन्ह भी छापा गया है। और ये स्पेस तीन सौ आठ लीटर की है। और पीछे में आपको पार्सल ट्रे भी मिल जाता है देखने को। और यहाँ से ये खुल भी जाती है, ऐसे नीचे आ जाएगी। तो इसके लिए सॉरी मैं आपको स्टेपनी नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे सामान रखा गया है इसके वजह से। इसके नीचे आपको स्टील व्हील मिल जाता है देखने को और जैक मिल जाएगा, टूल्स मिल जाएगा, इमरजेंसी ट्रायंगल से मिल जाएगा। तो चलिए अब मैं बंद कर देता हूँ। और यहाँ पे एक रिक्वेस्ट बटन भी है, इससे आप डिक्की को ओपन कर सकते हैं। और इसके नीचे आपको एक लाइट्स भी मिल जाता है, देख सकते हैं जो जल भी रहा है। ये अब चलते हैं गाड़ी के अंदर में। तो यहाँ पे पहले आप देख सकते हैं इसके डोर हैंडल जो कि बॉडी कलर में है, वाइट कलर में। और यहाँ पे की स्लॉट मिल जाता है। और इसका कुछ देख सकते हैं डुअल टोन कलर में इस, इसका डोर पैनल मिल जाता है। ऑल फोर पावर विंडो का कंट्रोल्स मिल जा रहा है, सेंटर लॉकिंग का मिल जा रहा है, ग्लास लॉक अनलॉक का मिल जा रहा है, ओ आर बी एम का कंट्रोल्स मिल जा रहा है, अनलॉक करने का हैंडल मिल जा रहा है। और यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जा रहा है, फैब्रिक फिनिशिंग का काम किया गया है यहाँ पे। और वन लीटर का बॉटल होल्डर मिल जा रहा है, इधर छोटा मोटा सामान आप रख सकते हैं। और इसमें टोटल चार स्पीकर आपको कंपनी फिटेड ही मिल जा रहा है। और यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जा रहा है, आइडियल स्टॉप का स्विच मिल जा रहा है, हेडलाइट्स का कंट्रोल कर सकते हैं। और डुअल टोन में इसका कुछ इंटीरियर है, काफ़ी प्रीमियम लगती है गाड़ी देखने में, देख सकते हैं आप खुद। और इसका सीट जो है ये भी आपको एडजस्टेबल मिल जाएगा, रिक्लाइन एंगल को आप एडजस्ट कर सकते हैं। और इसमें आपको दो हेडरेस्ट मिल जाता है देखने को। और फैब्रिक फिनिशिंग में इसका सीट मिल जाता है आपको, काफ़ी सॉफ्ट है, मतलब कंफर्टेबल लगेगा बैठने में इस गाड़ी में। और सीट को आप आगे पीछे यहाँ से कर सकते हैं। और इसका की देख सकते हैं, दोनों आपको रिमोट में ही मिल जाता है। और ये भी टिल्ट स्टेयरिंग है, ऊपर नीचे हो जाएगा। तो ये है इसका कुछ डी शेप में स्टेयरिंग देख सकते हैं यहाँ पे। और सुजुकी का लोगो मिल जाता है, स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिल जाता है। और यहाँ पे कॉल रिसीव करने के लिए, कॉल कट करने के लिए वॉइस कमांड मिल जा रहा है। और यहाँ पे कुछ सिल्वर फिनिशिंग मिल जाता है। और यहाँ पे आपको वाइपर्स का कंट्रोल्स, इधर आपको हेडलाइट्स का कंट्रोल्स, और यहाँ पे आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, बीच में आपको डिजिटल मिल जाएगा।
और इसमें आपको आरपीएम वगैरह और स्पीड और इंजन हीटिंग, माइलेज ये सारा कुछ शो करती है। और इसका म्यूजिक सिस्टम भी काफ़ी अच्छी है। और इसमें आपको सात इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जा रहा है देखने को। ये कनेक्ट करेगी एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ। और इसमें दो एसी वेंट्स, हज़ार लाइट की स्विच, कार्बन फिनिशिंग में यहाँ पे देख सकते हैं। और कुछ सिल्वर फिनिशिंग का काम किया गया है ताकि प्रीमियम लगे गाड़ी देखने में। और यहाँ पे ऑटोमेटिक एसी वेंट मिल, सॉरी ऑटोमेटिक एसी क्लाइमेट कंट्रोल मिल जा रहा है। और बीच में आपको एमआईडी मिल जाता है, देख सकते हैं। ऑटो का बटन्स भी मिल गया है। और यहाँ पे यूएसबी पॉइंट मिल जाता है इसके नीचे। और यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट 12 वोल्ट का, दो का फोल्डर, कार्बन फिनिशिंग यहाँ पे भी आपको मिल जा रहा है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ है, लेदर नॉब। और यहाँ पे आपको एक हैंड ब्रेक भी मिल जा रहा है देखने को। और पीछे में यहाँ पे आर्मरेस्ट नहीं है, इससे अपर वेरिएंट में आपको मिलेगा। और यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है, इसके अंदर आपको मिल जाएगा फर्स्ट एड किट वगैरह। और इसमें फ्रंट में आपको चार एसी वेंट मिल जा रहा है देखने को। और यहाँ पे आपको मैनुअल आईआरबीएम, दो लाइट्स येलो देख सकते हैं, येलो है। और इधर कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिला है, ये इसका सनवाइजर है। और इधर आपको मिल गया। और यहाँ एयर बैग का स्टिकर किया हो गया है। इसमें आपको दो एयर बैग ही मिलता है, एक यहाँ पे स्टीयरिंग में और एक यहाँ पे। और यहाँ पे आपको एक छोटा सा स्पेस मिल जा रहा है। और यहाँ पे बॉनट लीवर मिल जा रहा है, फ्यूल लीवर मिल जा रहा है। तो भाई अब चलते हैं इसकी कुछ रेयर रो में और मैं आपको दिखाता हूँ इसकी कैसी है कंफर्टेबल जोन। तो ये इसकी कुछ रेयर डोर पैनल देख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको डुअल टोन कुछ कलर मिल जा रहा है। और यहाँ पे स्पेस मिल जाता है, पावर विंडो का कंट्रोल्स, अनलॉक करने का हैंडल, क्रोम फिनिशिंग लेकिन देना चाहिए था, नहीं दी है, बट डेल्टा प्लस है फिर भी नहीं थी। और यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाता है, वन लीटर का बॉटल होल्डर, इधर छोटा सा और स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पे आपको एक चाइल्ड लॉक भी मिल जा रहा है देखने को। और ये इसका कुछ स्पेस है। आइए मैं आपको एक बार बैठ करके दिखा देता हूँ इसकी कंफर्टेबल कैसी है रेयर रो में। तो देख सकते हैं मैं बैठ गया हूँ, काफ़ी आराम लगा इसमें बैठने में। स्पेस ठीक है, लेकिन जो बलेनो लेने जा रहा है वो बलेनो ना ले, कृपया करके आप फ्रॉन्क्स ही ले ले, क्योंकि फ्रॉन्क्स उससे अपडेटेड वर्जन है। और यहाँ पे आपको देखिए मिल जाता है कुछ स्पेस, लेग स्पेस पीछे, लेकिन एसी वेंट नहीं मिला है, एसी वेंट मिलना चाहिए था। और यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जा रहा है, यहाँ पे छोटा सा स्पेस मिल जाता है। और ये दो हेड हेडरेस्ट आपको मिल जाता है, एडजस्टेबल है। और बीच में भी एक लाइट्स आपको मिल जा रहा है देखने को। और इसका कुछ इंटीरियर आप देख सकते हैं कैसी दिख रही है, काफ़ी प्रीमियम लग रही है देखने में। और इधर आपको मिल जाता है ग्रैब हैंडल, और इधर आपको bottle holder, speaker, power window unlock करने का हैंडल। और पीछे आपको सीट में भी तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जा रहा है देखने को। और ये फोल्डेबल सीट है, फोल्ड भी हो जाएगा और भी स्पेस बन जाएगा। पीछे आपको पार्सल ट्रे मिल जा रहा है और एक उधर छोटा सा विंडो टाइप में।
इसका देख सकते हैं कुछ इंजन जो कि फोर सिलेंडर के साथ आती है, एक दो तीन चार। और यहाँ पे आपको नॉइज इंसुलेशन मिल जा रहा है। और पहले से मारुति कुछ बिल्ड क्वालिटी में काम की है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रही है देखने में। और वैसा हल्का भी नहीं है, पहले के जो गाड़ी आती थी उसमें थोड़ा सा बॉनेट हल्का लगता था, लेकिन अभी थोड़ा सा लगा वजन टाइप में। और मैं इंजन पावर आपको पहले ही बता दिया हूँ।
तो चलिए मैं अब वीडियो को समाप्त करता हूं और मैं फिर मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आप मेरे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप Subscribe कर ले और मुझे मोटिवेट करें। धन्यवाद।